हर्याना दी पंचकुला देविच बेहत दर्दनाक हाथसा वाप्रय सडख हाथसे देविच दो नौजवाना दी मौत हो गई है जदकी एक नौजवान गंबी रुप विच जखमी होया है जिसनू हस्पताल देविच पर्तिक रहाए गया जिते फिलहाल उसदा इलाज चाल रह हर्याना दी पंचकुला देविच बेहत दर्दनाक हाथसा वाप्रय सडख हाथसे देविच दो नौजवाना दी मौत हो गई है जदकी एक नौजवान गंबी रुप विच जखमी होया है जिसनू हस्पताल देविच पर्तिक रहाए गया जिते फिलहाल उसदा इलाज चाल हर्याना दी पंचकुला देविच बेहत दर्दनाक हाथसा वाप्रय सडख हाथसे देविच दो नौजवाना दी मौत हो गई है जदकी एक नौजवान गंबी रुप विच जखमी हो गई है हुए है जिसनू हस्पताल देविच पर्तिक रहाए गया जिते फिलहाल उसदा इलाज चाल रहे है हुए है जदकी एक नौजवान गंबी रुप विच जखमी हो गई है जिसनू हस्पताल देविच पर्तिक रहाए गया जिते फिलहाल उसदा इलाज चाल रहे है हर्यान दे पंचकुला देविच बेहत दरदनाक हाथसा वाप्रय सडख हाथसे देविच दो नोजवान दे मौथ हो गई है कि एक नौजवान गंबी रुप विच जखमी होया है जिसनू हस्पताल देविच पर्तिक रहाए गया जिते फिलहाल उसदा इलाज चाल रहे है दस जारे के तिन्नो नोजवान बित्ती राद बुल्ड़ते स्वार होके गई सड़ जो दो सेक्टर ग्यारा दे बारा ए डिवाइडिंग रोड दे गए तक इसे वाहन दे बोलू इना बाइक स्वारा नू टकर मारीगी जिस्दे कारण दो नोजवान दी मौक जदकी तीजे नोजवान नू हस्पताल देविच पर्तिक रहाए गया जिते फिलहाल उसदा इलाज चाल रहे है दैनिक स्विना ली दिनेश गोहल दी रिपूट